राम राम किसान भाइयों, मैं नितिन फिर से हाजिर हूं आपके अपने चैनल Nitin Deol में। किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे धान की नर्सरी को गर्मी के मौसम से किस तरीके से बचाया जाए। आज मैं आपको चार से लेके पांच ऐसे तरीके बताने वाला हूं। यदि इन तरीकों के साथ आप चलते हैं तो आपकी जो धान की नर्सरी होगी, आपकी जो धान की पौध होगी, वो कम समय के अंदर ज़्यादा हरी भरी रहेगी और बिल्कुल भी पीलापन आपको उसके ऊपर दिखाई नहीं देगा और ना ही वो आपको सुस्त दिखाई देगी। तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें, बहुत ही शानदार जानकारी आपके साथ साझा करने वाला हूँ। इस जानकारी का उपयोग आपको अपनी धान की नर्सरी के अंदर अवश्य करना चाहिए, जिससे कि आपकी धान की नर्सरी जो है सही समय पर अच्छी तरीके से तैयार हो सके। क्योंकि धान की नर्सरी के लिए जो सही टेम्परेचर है वो किसान भाइयों 35 से लेकर सैंतीस सेल्सियस तक का जो हमारा टेम्परेचर होता है, ये टेम्परेचर हमारी धान की नर्सरी के लिए सबसे अच्छा टेम्परेचर रहता है। लेकिन जो समय चल रहा है अभी टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा बढ़ने की उम्मीद लग रही है और आने वाले 10 से 15 दिन के अंदर किसान भाइयों टेम्परेचर और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। तो धान की जो नर्सरी है वो आपको आपकी पीली पड़नी शुरू हो जाएगी। तो ये दिक्कतें आपके साथ ना आए तो उन कारण उन दिक्कतों से आप कैसे बच सकते हैं वो सब मैं आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। क्योंकि जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा हमारे धान के जो पत्ते होंगे, मेन गोब होगी, वो ऊपर से सूखनी चालू हो जाएगी, वो पत्ती बिल्कुल पीली पड़नी शुरू हो जाएगी और बाद में टूट करके नीचे गिर जाएगी। सबसे पहला नियम जो है, सबसे पहला नियम आप बना करके रखें कि आपको जो आपकी धान की पौध आपने तैयार की है इसे आपको तीसरे दिन पानी अवश्य दें। यानी कि आज आपने पानी दिया, कल आपको पानी नहीं देना, लेकिन परसों की डेट में आपको उसमें पानी लगा देना चाहिए। चाहे हल्की सिंचाई आप करें, हल्की सिंचाई भी आप करेंगे तब भी किसान भाइयों बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपकी पौध को मिलेगा, आपकी पौध अच्छी तरीके से ग्रोथ करती रहेगी। तो खेत के अंदर, पौध के अंदर नमी बना करके रखनी है। कोशिश ये करनी है पानी देते समय कि खेत के अंदर या फिर हमारी पौध के अंदर पानी ज़्यादा भरे, ज़्यादा ना भरे, हल्की सिंचाई आपको करनी है, लेकिन तीसरे दिन सिंचाई करते रहें, इससे पर्याप्त नमी खेत के अंदर बनी रहेगी। दूसरा जो सबसे मेन और अच्छा टॉपिक है वो मैं आपको बता दूं कि जब भी आप पौध की तैयारी कर रहे हैं उस खेत के अंदर या उस क्यारी के अंदर आपको गोबर की खाद डालनी चाहिए, केचुआ खाद डालनी चाहिए, या फिर किसान में जो हमारा वेस्ट डिकम्पोजर का घोल होता है उसका छिड़काव उसके अंदर करना चाहिए। इससे भी खेत के अंदर पर्याप्त नमी बनी रहती है और हमारी पौध की जो फसल होती है वो अच्छी तरीके से तैयार हो जाती है। क्योंकि ये कम समय में हमें अच्छी तरीके से तैयार करनी होगी, क्योंकि जैसे ही ये हमारी तैयार होगी तुरंत ही इसे हमें अपने खेत के अंदर इसकी प्लांटिंग करनी होती है, इसे रोपना होता है। तो आपको इस चीज़ का भी थोड़ा सा ध्यान देना है। इस तरह की जो हमारी देसी खाद होती हैं, देसी खादों को आपको ज़्यादा उपयोग करना है, जिससे कि पानी की कम ही आवश्यकता हमारी पौध को पड़े। अब जो हमें अगला कार्य किसान भाइयों इसके अंदर करना है, जो हमारा एन पी के उन्नीस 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 वाटर सोल्यूबल खाद आता है, पानी में घुलनशील खाद आता है, इसका स्प्रे आपको अपनी पौध के ऊपर करना है। लेकिन इसकी डोज कितनी रखनी है, यहाँ पर डोज का बहुत ध्यान रखा जाएगा। अगर डोज थोड़ी सी भी ज़्यादा हुई तो पूरी फसल बेकार हो सकती है, पूरी पौध आपकी बेकार हो सकती है। तो सिर्फ 50 ग्राम आपको लेना है और जो हमारा 15 लीटर वाला टैंक होता है उसके अंदर 50 ग्राम इसकी मात्रा डालिए और उसका स्प्रे अपनी फसल के ऊपर कर दीजिए, अपनी पौध के ऊपर कर दीजिए। 50 ग्राम से ऊपर बिल्कुल भी नहीं लेनी है, अन्यथा आपकी फसल जो है जल भी सकती है। और इसका स्प्रे आपको 4 दिन के 5 दिन के अंतराल से अपनी फसल पे करना चाहिए। बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट ये आपको निकाल करके देगा। इसके साथ साथ किसान भाई दो बार आपको इसके अंदर सागरिका का स्प्रे भी करना चाहिए। यदि बहुत ही शानदार पौध चाहते हैं उस कंडीशन में, यदि सिर्फ अच्छी फसल अच्छी अच्छी पौध चाहते हैं तब आप इतना कार्य करके भी छोड़ सकते हैं, लेकिन और भी ज़्यादा शानदार आपको पौध चाहिए तो आपको लगभग 40 एम एल के आसपास सागरिका लेनी है और 15 लीटर वाले टैंक के अंदर डाल करके आप दो स्प्रे इसके भी कर सकते हैं। काफ़ी कम खर्च में एक अच्छा पौध आप तैयार किसान भाइयों कर सकते हैं। तो सागरिका का स्प्रे भी आप एक बार एक से दो बार करके देखें। तो इस तरीके से मैंने किसान भाइयों 3 से 4 तरीके आपको बताए जिनसे आप जो है अपनी धान की पौध की नर्सरी को अच्छी तरीके से तैयार कर सकते हैं और उसे पीलेपन से बचा सकते हैं, उसमें रोग आने से बचा सकते हैं और उसे जो है सूखने से बचा सकते हैं। इन तरीकों को आप उपयोग में लाएँ, आपको बहुत ही बेहतर और अच्छे रिजल्ट किसान भाइयों देखने को मिलने वाले हैं। उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सपोर्टिव रहेगी, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगी। तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों शेयर करें जिससे कि मुझे भी सपोर्ट हो और भी अन्य किसान भाई इस वीडियो को देख के अच्छी अच्छी जानकारियाँ प्राप्त कर सके। तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को राम राम जी।